बाढ़ अपने पीछे बर्बादी के निशान छोड़ जाती है। कुछ दिन पहले आप सभी ने देखा कि Uttarakhand में भारी बारिश ने तबाही मचाई। सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ नैनीताल। नैनीताल की माल रोड, नैना देवी मंदिर सहित कई इलाके जलमग्न हो गए थे। हालांकि स्थिति अभी सामान्य है, लेकिन बर्बादी के निशान आज भी उस खौफनाक मंजर की लोगों को याद दिलाते हैं। वैसे तो पहाड़ों पर जब भी बारिश होती है तो उसका प्रभाव मैदानी इलाकों पर भी पड़ता है, क्योंकि पहाड़ों पर बरसने वाला सारा पानी मैदानी इलाकों का ही रुख करता है और बहता हुआ नीचे की तरफ आ जाता है और नदियों में मिलता है। जब ये पानी नदियों में मिलता है तो नदियों का जल स्तर बढ़ना लाजमी है। ऐसे में पहाड़ों पर हुई इस बारिश से धर्मनगरी हरिद्वार में गंगा का जल स्तर भी खतरे के निशान से ऊपर पहुंच चुका था और बाढ़ की स्थिति बन गई थी, जिसका प्रमाण मेरे पीछे आप देख रहे हैं। ये विशालकाय वृक्ष है जो बहकर आया था माँ गंगा के उस तेज वेग में, और मेरे पीछे का पूरा घाट भी जलमग्न हो गया था। आज इस घाट पर भी बर्बादी के निशान हैं, जगह-जगह से रेलिंग और पत्थर टूट चुके हैं।
कई लोग कहते हैं कि धर्मनगरी हरिद्वार में गंगा का जलस्तर तो बढ़ा ही नहीं था, लेकिन आप खुद देख सकते हैं, ये प्रमाण है कि किस तरह से और कितना तेज यहाँ पर वेग था कि ये पूरे पत्थर और रेलिंग तक टूट गए। सामने विशालकाय जो वृक्ष है, ये साक्षात प्रमाण है इस बात का कि कितनी ताकत रही होगी इस स्थान पर उस दिन माँ गंगा के वेग में। अब आप ये रेत देखिए, ये रेत ऊपर तक घाट पर जमा हो चुकी है। छः छः सात सात फीट ऊंची रेत जमा हुई है और आप आगे भी देखिए कितना रेत यहाँ जमा हो चुका है। ये पूरे घाट का हाल है। ये पूरा घाट जो 600 मीटर तक में बना हुआ है, हर जगह रेत ही रेत है। और आप यकीन नहीं मानेंगे, स्नान करने वाला स्थान अभी भी 20 फीट से ज़्यादा नीचे है, जो अभी जलमग्न है। और देखिए ये पूरी झाड़ियाँ, ये सब उस तेज वेग के साथ ही बहकर आया था। और यहाँ तक ये सब इकट्ठा होने का मतलब है कि पानी इसके ऊपर से बह रहा था।
आप देखिए, ये है यहाँ घाट पर चेंजिंग रूम। क्या हाल है इस चेंजिंग रूम का, आप खुद देख सकते हैं। मैं यहाँ पर सीधा खड़ा तक नहीं हो सकता हूँ। और जब पानी बढ़ा था तो ये चेंजिंग रूम पूरा डूब गया था। अब पानी गुजर जाने के बाद यहाँ पर केवल रेत ही रह चुकी है।
हरिद्वार में जब भी गंगा का जल स्तर बढ़ता है तो चंडी घाट पुल के नीचे बना नमामि गंगे का ये घाट, इसे चंडी घाट के नाम से भी जाना जाता है, जो सबसे बड़ा घाट है धर्मनगरी हरिद्वार का, ये प्रभावित होता है सबसे ज़्यादा। आधा घाट तो जल में डूब जाता है और डूबने का कारण है क्योंकि यह मुख्य गंगा पर बना है और आप अभी भी देख सकते हैं यह घाट गंगा जी में डूबा हुआ ही है और आधा तो ये रेत में डूबा है और आधा गंगा जी के जल में डूबा है। और उम्मीद नहीं है कि अभी कुछ समय तक ये सामान्य हो पाएगा, क्योंकि इसको साफ़ करने में, रेत को नीचे वापस डालने में काफ़ी टाइम लगेगा।
यहाँ पर भी पूरे घाट पर रेत ही रेत जमा है। आधा घाट रेत में समाया हुआ है, आधा घाट जल में समाया हुआ है। जहाँ भी देखो घाट पर हर तरफ केवल रेत और जल ही दिखाई दे रहा है।
वैसे तो स्थिति अभी सामान्य हो चुकी है, लेकिन हम आपसे निवेदन करते हैं कि जब भी बरसात हो या बरसात का मौसम हो तो आप पर्वतीय इलाकों का रुख ना करें। अगर बहुत ज़रूरी हो तो ही जाएं, क्योंकि बरसात के समय पहाड़ों पर लैंडस्लाइड होने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है। ऐसे में दुर्घटना होने की संभावना भी बनी रहती है। इसलिए आप लोगों की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है कि आप लोग घर पर ही बैठें। बहुत ज़रूरी हो तो ही पर्वतीय इलाकों का रुख करें। इससे आप भी सुरक्षित रहेंगे, आपका परिवार भी सुरक्षित रहेगा और आप खुशहाली में जीवन व्यतीत करेंगे। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। इसी तरह से हम आपको जानकारी देते रहेंगे, धार्मिक स्थलों के दर्शन कराते रहेंगे और समय-समय पर अवेयर भी करते रहेंगे। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है। और साथ ही अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो समय पर आपको नोटिफिकेशन भी मिलेगा और समय पर आपको वीडियो भी मिल जाएगी, जिससे आप अप टू डेट रह पाएंगे। धन्यवाद।